सर मेरे साथ फ्रॉड हुआ है पचास हज़ार रुपये का दस दस हज़ार रुपये करके पचास हज़ार रुपये मेरे निकले हैं एटीएम कार्ड से। तो इतनी देर में मेरे पास दस दस हज़ार रुपये की पहले दो ट्रांजैक्शन के डेबिट का वो आता है कि कट गए।
और बड़ी मुश्किल से जमा करे थे ये और यही निकल गए इनके।
ये सरकार कुछ नहीं करती। मेरे दो महीना पहले मेरे एक बेटा चक्कू से मार मार के मार दिया।
कैमरे वगैरह लग रहे हैं एटीएम में, वहाँ पे कोई चाकू लेके आता है, प्लास लेके मेरा वो एटीएम कार्ड निकाल के ले जाता है प्लास और चाकू से।
नमस्कार, मेरा नाम हसन रजा है और आप देख रहे हैं Tez Tarrar. इस वक्त मैं मौजूद हूं दिल्ली के मंडावली में और आपको बता दें हमारे साथ अरुण कुमार जुड़े हुए हैं, जिनका कहना है कि वो एटीएम में गए थे पैसे निकालने के लिए, लेकिन उनके साथ फ्रॉड हो गया है और वो भी पचास हज़ार रुपये का फ्रॉड हुआ है। आखिर उनके साथ ये फ्रॉड कैसे हुआ है, आइए उनसे ही जानते हैं। जी, आपका नाम?
मेरा नाम अरुण कुमार सिंह है।
जी, आपके साथ क्या कुछ हुआ है?
सर मेरे साथ फ्रॉड हुआ है पचास हज़ार रुपये का, दस दस हज़ार रुपये करके पचास हज़ार रुपये मेरे निकले हैं एटीएम कार्ड से। और मैंने एटीएम कार्ड मतलब बच्चों की एडमिशन के लिए पैसे निकालने गया था आईसीआईसीआई बैंक के एटीएम में, तो वहाँ पे मेरा एटीएम कार्ड मैं डालता हूँ तो मेरा एटीएम कार्ड अंदर ही रह जाता है, निकलता नहीं है। बहुत ट्राई करने के बाद भी वो निकलता नहीं है। फिर वहाँ से वहाँ पे जो हेल्पलाइन नंबर लिखा हुआ था, मैंने उनको फ़ोन करा। फ़ोन करने के बाद वो बोलते हैं कि मैं ऐसे ऐसे आईसीआईसीआई बैंक से बोल रहा हूँ। मैंने उनको बताया कि ऐसे ऐसे आ, मेरा जो कार्ड है उसी में रह गया है। तो वो बोलते हैं आप एटीएम कार्ड के मशीन पे एक नंबर होगा वो बताइए। एटीएम मशीन का मैं नंबर बताता हूँ, तो वो मेरे को कहते हैं कि आप एक मिनट होल्ड करिए, मैं चेक कर रहा हूँ। तो वो चेक करते हैं, फिर वो बोलते हैं एक काम करिए आप इसमें ना एंटर कैंसिल का बटन दबा के रखिए और अपना पिन डालिए। तो वो पिन भी डालता हूँ मैं, बट वो वो बोलते हैं डेबिट कार्ड बाहर आ जाएगा, डेबिट कार्ड बाहर नहीं आता। ऐसे मैं एक दो बार ट्राई करता हूँ, एटीएम कार्ड मेरा बाहर नहीं आता। फिर उसे करने के बाद मैं वो बोलते हैं कि आप चार बजे के करीब आप वापस आ जाना और मेरा एक टेक्नीशियन आएगा चार बजे, आप अपना आधार कार्ड लेके हमारे पास आ जाना, तो उस टाइम पे हम आपको आधार कार्ड, आपका एटीएम कार्ड दे देंगे। उसके बाद मैं वहाँ से निकल जाता हूँ घर पे बताने के लिए। जैसे ही मैं घर पे आता हूँ, मैं अपने फ़ादर को बताता हूँ, तो फ़ादर मेरे को थोड़ा डांटते हैं कि तू एटीएम कार्ड छोड़ के क्यों आ गया। उसके बाद तुरंत ही मैं चार पाँच चार से पाँच मिनट बाद दोबारा एटीएम कार्ड के पास जाता हूँ, तो वहाँ पे सफाई कर्मचारी होता है जो साफ़ करके निकल रहा होता है, उसका कहना था। मैं उन्हें मैं उससे पूछा मैंने कि भाई यहाँ मेरा एटीएम कार्ड रह गया था, तो वो बोलता है यहाँ तो कोई एटीएम कार्ड नहीं है। फिर <clears throat> मैंने वहाँ जाके अंदर जाके चेक करा, वहाँ पे एटीएम कार्ड नहीं होता। मैं सफाई कर्मचारी को मतलब अपने पास बुलाता हूँ और उसका चेक करता हूँ कि कहीं उसके पास तो नहीं है। तो इतनी देर में मेरे पास दस दस हज़ार रुपये की पहले दो ट्रांजैक्शन के डेबिट का वो आता है कि कट गए। फिर मैं देखा तो मैंने उससे पूछा, मैंने कि भाई मेरे पैसे कट गए, तुम्हें तुम्हारे पास हैं। वो बोलता मेरे पास नहीं है। फिर मैंने उस हेल्पलाइन नंबर पे दोबारा फ़ोन करता हूँ, तो बोलता कोई सर कोई टेंशन की बात नहीं है, आपका ना एटीएम कार्ड अंदर मशीन में चला गया है, वो आपको मिल जाएगा, वो आपको दिख रहा है बट ऐसा कुछ है नहीं। फिर मैं समझ जाता हूँ कि हाँ वो मेरे पैसे कट गए हैं। तो उसके बाद मैंने 112 पे कॉल करा, पुलिस आती है। फिर पुलिस उसके सफाई कर्मचारी के साथ उसको टेक्नीशियन को बुलाती है। तो मैं वीडियो में देखता हूँ कि मेरे से पहले मेरे से पहले एक आदमी आता है टोपी वाला, वो उसमें ग्लू स्टिक डाल, वो फेविक्विक डालता है और उससे फेविक्विक डालने से पहले अपना एटीएम बैलेंस चेक की एक पर्ची भी निकालता है, जो कि पर्ची हमने एसएचओ साहब को दे दी है। वो बैलेंस चेक करने की एसएचओ एसएचओ साहब को वो दे दी है। साथ में <clears throat> जब वो निकालता है तो अपना हेल्पलाइन नंबर उस पर लिख देता है एटीएम की मशीन पे ही।
अच्छा, ये घटना आप आपके साथ कब हुई थी?
ये सर 24 तारीख को हुई थी मेरी, अभी 24 अप्रैल को करीब 11 बजे की बात है ये। ग्यारह बज के चार मिनट पे मैं अंदर गया था, मैंने देखा था।
आपने एफआईआर दर्ज करवाई है?
सर एफआईआर दर्ज मेरी दो से तीन दिन के बाद हुई है। उन्होंने बोला पहले लिख के लाओ, दो अलग अलग दो कॉपी लेके आओ। पहले मैंने लिखा, फिर उसमें किसी ने बोला इसमें ये चीज़ नहीं है, फिर मैंने वो लिखा, फिर दो बार उन्होंने बोला कि पासबुक भी लेके आओ, पासबुक भी देखनी है। अब सेम डेट की पासबुक मिलती नहीं है। फिर मैंने पासबुक अलग से निकलवाई, फिर लेके गया। फिर दूसरे दिन मेरी उनको मैंने दी स्टेटमेंट दी, तो उन्होंने दो दिन बाद मेरी एफआईआर लिखी। उस एफआईआर लिखने के बाद अभी तक मेरे को उनकी तरफ से कोई भी जवाब, कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं आई है।
कौन से थाने में आपने एफआईआर दर्ज करवाई है?
Sir Mandawali Mandawali police station है, one one zero zero nine two.
इस केस के आईओ कौन है?
Raghuraj Singh ji I O हैं इसके। मैं उन्हें उन्हें कल भी फ़ोन किया था दो बार, उन्होंने पिक नहीं करा। आज भी मैंने दो तीन बार फ़ोन कर लिया, उन्होंने पिक नहीं करा अभी तक।
तो उन्होंने क्या आश्वासन दिया था आपको?
सर मेरी एसएचओ साहब से जब जिस दिन एफआईआर होती, एसएचओ साहब से हुई थी बात, तो उन्होंने कहा था कि टेंशन मत लो, आप परेशान मत होना, आपका ये मिल जाएगा, डर वो मत होना, घबराना मत बिल्कुल भी। एक्चुअली अभी मेरे भाई के साथ मधु विहार थाने में मर्डर हुआ था, 26 से 27 चाकू लगे थे। बिल्कुल अभी दो महीने पहले की बात है, फरवरी में, 24 फरवरी की ही बात है वो भी। तो वो भी थोड़ा हम उस कंडीशन से निकल रहे थे, अब अचानक से ये चीज़ हो गई। उसी की लड़की है जिसका एडमिशन के लिए मैं पैसे निकालने गया था और मेरा लड़की का भी एडमिशन होना था, तो दोनों के पैसे जाने थे, उसकी पैसे निकालने के लिए ही मैं गया था एटीएम में।
अब आप क्या चाहते हैं?
सर मैं बस ये चाहता हूँ कि जो आईसीआईसीआई बैंक का जो एटीएम है वहाँ पे कोई भी गार्ड नहीं था। सबसे बड़ी चीज़ ये है, हर एटीएम में आरबीआई की गाइडलाइन है कि एटीएम में गार्ड होना मैंडेटरी है। वहाँ पे कोई भी गार्ड नहीं था। अगर कोई भी गार्ड होता तो मेरे साथ ये चीज़ होने की कोई भी वो नहीं होता। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि एटीएम में गार्ड नहीं था, तो सबसे बड़ी परेशानी में यही है कि उनकी तरफ से दिक्कत है, आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से। दूसरी ये है कि इतनी बड़ी चीज़, कैमरे कैमरे वगैरह लग रहे हैं एटीएम में, वहाँ पे कोई चाकू लेके आता है, प्लास लेके मेरा वो एटीएम कार्ड निकाल के ले जाता है प्लास और चाकू से, तो इतनी बड़ी चीज़ होती है। और इसमें पुलिस और आईसीआईसीआई बैंक का कोई भी अभी तक कोई भी रोल नहीं है।
ठीक है, आप चाहते हैं कि आपको जल्द से जल्द पैसा दिया जाए वापस। कितने रुपए आपके निकाले हैं?
सर दस दस हज़ार रुपये की पाँच ट्रांजैक्शन हुई थी, पचास हज़ार रुपये निकाले मेरे पूरे।
जी, आपके हस्बैंड के साथ इतना बड़ा फ्रॉड हुआ है तो अब आप क्या चाहते हैं?
सर मैं तो ये चाहती हूँ जल्दी से जल्दी मेरे हस्बैंड के पैसे मिल जाएँ। ऐसी खास जॉब में ऐसी कमाई तो है नहीं है। हमारा बहुत बड़ा परिवार है, अकेले कमवैया हैं ये, और कुछ नहीं, बस पैसे मिल जाए हमारे तो, और हमें कुछ नहीं चाहिए। और ये स्कूल की फ़ीस वगैरह भी करनी है, अभी फ़ीस भी जमा नहीं हुई है, मेरे तीनों बच्चे घर में ही हैं, तो फ़ीस भी तो भरनी है, उसके फ़ीस के लिए तो पैसे ही लेके गए थे, तो उसके लिए अभी पैसे नहीं, ड्रेस भी नहीं, किताब भी कुछ भी नहीं है, मेरे तीनों ही बच्चे घर में बैठे हैं फ़ीस के लिए। तो बस पैसे मिल जाएँ जल्दी से जल्दी मुझे, और कुछ नहीं चाहिए। और बड़ी मुश्किल से जमा करे थे ये, और यही निकल गए इनके।
मैं चाहती हूँ कि इसके पैसे मिलने चाहिए। इसने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए रखे थे। जल्दी से जल्दी मिलना चाहिए। मेरे संग दो महीना पहले भी एक हादसा हो चुका है। मेरा बेटा भी एक दो महीना पहले, जब सरकार कुछ नहीं करती, मेरे दो महीना पहले मेरे एक बेटा चक्कू से मार मार के मार दिया। आज तक कुछ भी नहीं हुआ है उनका।
तो हमने अरुण कुमार से बात की, उनका कहना है कि वो एटीएम मशीन में गए थे पैसे निकालने के लिए, उन्होंने कार्ड डाला लेकिन कार्ड उसके अंदर फंस जाता है। वो मदद के लिए आसपास के लोगों को बुलाते हैं लेकिन कार्ड नहीं निकलता है। उसके बाद वो हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करते हैं, उन्हें बताया जाता है कि आप चार बजे आइए, आपका कार्ड मिल जाएगा। लेकिन वो घर वापस आते हैं तो उनके अकाउंट से पांच बार दस दस हज़ार रुपये करके पचास हज़ार रुपये निकल जाता है और वो पुलिस स्टेशन पे जाते हैं रिपोर्ट कराने के लिए। तो दो दिन बाद एफआईआर दर्ज की जाती है और अभी तक पुलिस ने सही से कार्रवाई नहीं की है। उनकी मांग है कि जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए और उनके पचास हज़ार रुपये लौटाए जाए। उनका कहना है कि ये पैसे उन्होंने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए रखे हुए थे, अगर वो पैसे नहीं मिलते हैं तो उनकी बेटी की पढ़ाई में बाधा आएगी। इस खबर पर आपकी क्या राय है कमेंट करके बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहे तेज़ तर्रार। कैमरामैन नरेश कुमार के साथ मैं हसन रजा।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके साथ ही हमारे चैनल तेज़ तर्रार को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।